दुनिया के सबसे भयंकर जंग का मैदान बन चुकी गाज़ा पट्टी हवा में बारूत का गुबार, जमीन पर मलबे का पहाड आस्मान से बरस्ते बम, चिंगाड मारती मिसाइले और जमीन पर जिंदगी की जंग में जुटे वो तमाम लोग जो भूके पेट और घायल जिस्म लिए किसी तरह एक वक्त का खाना और पानी हासिल करने की कोशिश में जुटे हुए हैं गाजा अब अफसोस का सिलसिला बन चुका है, जक्म नासूर बन चुके हैं, मरहम फिलहाल दूर दूर तक नहीं है, शान्ती को लेकर सौदेबाजी बंदू के तै करने में जुटी हुई है अब उसी गाजा की किस्मत में एक नया मोडा रहा है, अगर ऐसा हुआ तो एक बार फिर गाजा जंग का एक नया मैदान बन जाएगा, जहां परमानू पाकते एक दूसरे पर हमला करेंगी दरसल एक बड़ी खबर मिडिलीस से आ रही है, पाकिस्तान अपनी फौज को गाजा पट्टी भेजने की तैयारी कर रहा है पाकिस्तान के इस प्लैन को मनजूरी दिलाने के लिए पाकिस्तानी नेता सौधी अरब की चोखट पर खड़े हुए है पाकिस्तान दरसल तबहा हुए गाजा के इलाके में अपनी फौज को स्थापित करना चाहता है ताकि उसे वहाँ के पुनर निर्माण बुनियादी जरूरतों को पूरा करने और फूड सप्लाई का अंतररास्ट्रियेट ठेका मिल सके पाकिस्तान को लगता है कि गाजा में पाकिस्तानी आर्मी की तैनाती से पाकिस्तान की वैश्विक मौजूदगी मजबूत होगी साथ ही पाकिस्तान को ये भी लगता है कि साओधी अरब के सहारे अगर उसकी सेना गाजा में फिलिस्तीनियों की मदद के लिए तैनात होगी तो उसके और साओधी अरब के रिष्टों में सुधार होगा यहां गौर करने वाली बात यह है कि विदेश नीती के मामले में पाकिस्तानी सेना ही सभी फैसले लेती है पाकिस्तानी सेना की स्वतंत्र शैडो नीती पर पाकिस्तानी सरकार और संसद का कोई जोर नहीं होता है पाकिस्तानी सेना के प्रमुख जनरल असीम मुनीर गाजा में सेना की तैनाती को लेकर साओधी अरब से सीधी बाच्चीत कर रहे है इतना ही नहीं पाकिस्तानी सेना इन दिनों बड़ी मात्रा में युक्रेन को गोला बारूद भी भेज रही है ये गोला बारूत बृतें के रास्ते युकरेन पहुँच रहा है मौलापूरति के लिए पाकिस्तानी सेना के तहट काम करने वाली ओर्डिनेंस फैक्टरिया दिन रात काम कर रही है पाकिस्तान की सेना स्वतंतर शैडो नीती के तहट युक्रेन को हथियार पहुचाने का काम कर रही है पाकिस्तानी सेना दरसल साओधी अरब के साथ गाजा में शांती दूद के तहट काम करेगी गाजा के हालातों के चलते वहाँ पर इंटरनेशनल सेक्योरिटी फोर्स भेजी जाएगी फिलहाल गाजा पट्टी में पाकिस्तानी फोज का आपरेशन सिर्फ फूड सप्लाई तक ही सीमित रहेगा गाजा में रीबिल्डिंग के लिए फिलहाल पाकिस्तानी सैनिक नहीं जाएंगे लेकिन साफ है कि ये विकल खुला रहेगा और भविश्य में इस दिशा में भी कोई ना कोई फैसला लिया जाएगा फिलहाल पाकिस्तान की कोशिष है कि किसी भी तरह गाजा पर कदम जमाए जाएं दूसरी बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान परमार उसमपनिदेश है ऐसे में गाजा में पाकिस्तान की मौजूदगी इसराइल को दूसरा संदेश देने के एक काम भी आईगी बहले ही पाकिस्तान की सेना वहां सिर्फ फूड सप्लाई का काम देखे लेकिन धीरे धीरे पाकिस्तानी सेना और साओधी अरब गाजा में पैर जमाने का काम करेंगे जो इसराइल के लिए नई चुनौती पैदा करेंगे झाल